इससे पहले वॉक्षिट नमबर वन मैं सभी सब्जेक्ट मैच साइन्स एसस्टी इंग्लिज मीडियम और हिंदी मीडियम सॉल्व करा चुका हूँ आज हम करने वाले हैं वॉक्षिट नमबर दो सब्जेक्ट है मैच क्लास नाइंत के लिए अगर आपने नहीं देखा है नही को जाके पहले समझ लें क्योंकि अभी तो नहीं नहीं है तो आपको समझ में आ रहा है जैकि जब चार-पाच वर्क स्कीट हो जाएंगी फिर आपको आगे की चीज़े समझ में नहीं आएंगी हमें कुछ इंफॉमेशन दी जाती है टेबल की फॉर्म में पिक्टोग्राफ एक यूनिट मतलब किलो वार्ट आर में जैसे राफिरिज़ेटर कंज्यूम करता है एक हजार एक हजार ये है और पंदीर 100 ये है तोाप बता खुदरी सॉचो यह 1100 होगा 1200 होगा यह तेरõ सो यह चोदर सो होगा तो यहां जो ही आगे यह तीन आ रहिए आरहिए हे तो ऐसे ही आपको interpret इसे हम कहते हैं interpret करना तो पहले हम समझेंगे उसके बाद solve करेंगे तो रिया ने ग्राफ बनाया है अपने घर में जो appliances हैं उनके बेस पर कि कितनी electricity वो consume कर रहे हैं एक गंटे में ठीक ऐसे ही नीचे भी एक ग्राफ आपको दिख रहा है जिसमें microwave और television का उपर और नीचे दोनों को mix करके बनाया हुआ है जैसे microwave यहाँ पर देखेंगे ना तो 100 और ये 200 है 200 kilowatt hours है और television का देखेंगे तो ये 300 kilowatt hour है तो इन्होंने इस एक dot को 100 kilowatt hour के नाम से कर रखा है तो ये 200 हो गया और ये 300 हो गया ये different तरीके से data को represent करने के लिए show किया गया है अब सवालों को करते हैं तभी हमें समझ में आएगा finally कि हम इसको apply कैसे करें तो पहला सवाल है what is the annual electricity consumption of washing machine washing machine कितना electricity consumption कर रही है annually तो washing machine मैंने यहां पर माक किया था कि 900 है 500 यहां हो गया 600 700 800 900 तो 900 हो गया तो यह हो गया 900 the appliance that consume more than 450 kilowatt hour 450 से कम तो ये दोनों है 450 से कम वाले और इसके ऊपर भी है ग्राफ तो microwave और television को छोड़के बाकी सब 450 से जादा unit बिजली ले रहे हैं तो microwave और television वाले को अगर इसमें से हटा दे तो energy consumption in 1 kilowatt represented by this तो इसका मतलब क्या था मैंने बताया था आपको आपको ना कि यह जो dot है यह आपको बता रहा है कि energy consumption कितना हुआ है इस graph के according तो यहां पर एक dot का पूछा गया है तो एक dot का मतलब क्या होगा एक dot का मतलब 100 है तो यहां पर हो जाएगा 100 unit using RIA method यह नीचे का RIA का method है जिसमें electricity consumption रेफरीज रेटर की क्या होगी तो एक बार देखते हैं रेफरीज रेटर की कितनी electricity consumption थी रेफरीज रेटर की consumption थी 1200 unit यानी 1200 kilowatt hour एक dot को हम 100 मानते हैं तो 12 dot होंगे तब जाके 1200 kilowatt hour होगा तो अब एक बार गिल लेते हैं 12 कहां तक हो रहा है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस भाई यहां तक तो सभी के दस हैं 12 इस वाले line में हो रहा है यानि इसका answer B हो जाएगा मुझे पूरी उमीद है कि आपने इस worksheet को पहले अच्छे से समझा होगा और फिर solve किया होगा अच्छे से समझ के solve करना सबसे बड़ी बहादरी है क्योंकि आपको एक्जाम में जब आएगा तो फिर आप डरेंगे नहीं और खुद से solve कर लेंगे वीडियो को आखरी तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद जल्दी से चैनल को सबस्क्राइब करें और अपने दोस्तों को share करें कि यहां worksheet समझा समझा के की जा रही है थैंक्यू